Hello students, welcome back to PrepON. So far we have covered in DPSP up to Article 44, that it was Uniform Civil Code in the last lecture. Uniform Civil Code लागू होने से धार्मिक अधिकार खत्म हो जाएंगे ऐसा नहीं होगा। यूनिफॉर्म सिविल कोड उन अधिकारों को एक सा करना चाहता है, उन मुद्दों को एक सा करना चाहता है जिनका धर्म से कोई विशेष संबंध नहीं है, ऐसा कोर्ट ने अपने कई मुकदमों में कहा। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड आर्टिकल 44 में दिया है। मैंने आपको बताया, सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा ये तो ऐसे हो गया है जैसे कि डेड लेटर है, ये डेड लेटर की तरह हो गया है, इसे कोल्ड बैग से निकाल कर रिवाइव किया जाए। गवर्नमेंट को पॉलिसी मेकिंग के लिए कोई सुप्रीम कोर्ट डायरेक्शन नहीं दे सकता है, आदेश नहीं दे सकता है, बट वो इंतजार करता है सुप्रीम कोर्ट गवर्नमेंट से, पार्लियामेंट से कि वो कोशिश करे। संविधान में भी लिखा है स्टेट should endeavour कि यूनिफॉर्म सिविल कोड हो जाए। तो गोवा में यूनिफॉर्म सिविल कोड है, बट अभी हमारे कंट्री में यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं है। चलिए आगे चलते हैं। अब तक हमने देखा कि हम आर्टिकल 42, 40, 43, 43 ए में, 43 बी में, पर्टिकुलरली 43, 43 ए, 43 बी में हम लोगों ने वर्कर्स के अधिकार देखे। अब हम देखते हैं कुछ हेल्थ एजुकेशन के बारे में। Basically DPSP socio economic rights का चार्टर है। अब हम देखते हैं हेल्थ एजुकेशन के बारे में। आर्टिकल 45 जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये कहता है provision of early childhood care and education to children below the age of 6 years. 6 साल से नीचे के बच्चों को प्रॉपर अर्ली चाइल्डहुड केयर दी जाए और एजुकेशन दी जाए। The state shall endeavour to provide early childhood care and education for all children until they complete the age of 6 years. You remember in Mohini Jain case, I have told you in fundamental rights, in Mohini Jain and JP Unnikrishnan, if you remember fundamental rights, the Supreme Court had said that right to education is implicit part of right to life. इसलिए आर्टिकल 21A जोड़ा गया था। आपको याद होगा आर्टिकल 21A 86th अमेंडमेंट एक्ट से जोड़ा गया था, उसी से इस आर्टिकल में भी चेंज कर दिया गया था। पहले यहाँ पर 14 इयर्स हुआ करता था, अब उसको उन्होंने चेंज कर दिया है 6 इयर्स। तो ये जो चेंज हुआ है 6 इयर्स का, ये हुआ है बाई 86th अमेंडमेंट एक्ट 2002 से। मतलब 6 साल से जो नीचे के बच्चे हैं उनके लिए ये फंडामेंटल राइट नहीं है, उनके लिए अभी भी DPSP है, लेकिन छः से चार चौदह साल तक के बच्चों के लिए ये फंडामेंटल राइट हो गया है as per virtue of article 21 capital A. तो ये स्टेट कोशिश करे कि अर्ली चाइल्डहुड केयर दी जाए और बच्चों को शिक्षा दी जाए। बहुत सारी ऐसी स्कीम्स हैं जो बच्चों के लिए काम करती हैं। पोषण अभियान है, अर्ली चाइल्डहुड केयर की बात तो कर रहे हैं हम, पोषण अभियान है, पोषण 1 एंड 2, पोषण अभियान 1.0 एंड 2.0, बच्चों को संपूर्ण न्यूट्रिशन देने की जो योजनाएँ हैं वो अर्ली चाइल्डहुड केयर की बात करती हैं। बहुत सारी योजनाएँ हैं बच्चों की, चाहे वो इंद्रधनुष योजना ले ली जाए जिसमें बच्चों का इम्यूनाइजेशन किया जाए या उनको शिक्षा दी जाए या उनको स्कूलों में मिड डे मील, अ, खाना दिया जाए, ये सब अर्ली चाइल्डहुड केयर में आ जाता है। तो बहुत सारी स्कीम गवर्नमेंट की चला करती हैं। अ, आई सी डी एस है बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम चलती है। So good number of schemes are there which government run for children. तो अर्ली चाइल्डहुड केयर तो होना ही होना है। ये माना जाता है कि जो, अ, न्यू एजुकेशन पॉलिसी बनाई गई है उसमें माना गया है कि बच्चों का जो, अ, विकास है उसमें सही, सही समय पर उनको सही शिक्षा मिलनी चाहिए। शिक्षा मिल जाए व्यक्ति को वो एक बात है, शिक्षा का सही समय पे मिलना बहुत अनिवार्य और ज़रूरी होता है, तभी शिक्षा सही से काम आ सकती है। तो ये DPSP है, तो DPSP, अ, भी कहता है शिक्षा के लिए काम करो। इसी में फिर बहुत सारी योजनाएँ बनती चली गई और फाइनली we know कि राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 पास हो गया और लागू हो गया। तो DPSP भी इस शिक्षा के बारे में बात करता है और आपको याद रखना होगा eighty sixth amendment act two, uh, 2002 से ये <clears throat> ऐड हुआ है। तो article 21 A makes it a fundamental right. RTE 2009 makes education a statutory right, and since it is also mentioned in DPSP, it can also be called it, since it is passed, implemented as per a law, so it can be a constitutional right as well as fundamental right. It is a statutory right. It is also a part of DPSP. So this is Article 45 of the Constitution, a very important provision for this thing. Next, मैंने कहा ना जो विकास है, विकास की बात की जा रही है, खासतौर से एजुकेशन और हेल्थ की बात की जा रही है। आर्टिकल 46 बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, promotion of educational and economic interest of scheduled caste and scheduled tribes and other weaker sections of the society. ये DPSP के फंडामेंटल राइट्स के आर्टिकल याद होंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, आपको हर तरीके से काम आएँगे। इवन इंटरव्यूज में भी ये पूछ लिए जाते हैं, अ, कई बार। तो promotion of educational and economic interest of scheduled caste, scheduled tribes and other weaker sections, तीन ग्रुप्स हैं, S Cs, S Ts and other weaker sections. S C, S Ts के लिए तो हम फंडामेंटल राइट्स भी देखते चले आए हैं, अदर सेक्शंस के लिए हमने कोई साफ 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 लिखा हुआ, अ, फंडामेंटल राइट नहीं देखा, लेकिन यहाँ DPSP के तौर पे यह है कि जो वीकर सेक्शंस हैं उनके एजुकेशनल और इकोनॉमिक इंटरेस्ट का ध्यान रखा जाए। State shall promote with how special care what the educational and economic interest of the weaker sections of the people and in particular of the SC and STs and shall protect them from social injustice and all forms of exploitation. ये होलिस्टिक आर्टिकल है, कंप्लीट, अ, एक्सप्लॉयटेशन से बचाने की इसमें इंतजा की गई है। सरकारों से इसके लिए काम करें, योजनाएँ बनाएँ।
वैसे देखा जाए तो weaker section of the society, weaker section of the society, ये जो फ्रेज है ये कहीं डिफाइंड नहीं है, ये संविधान में डिफाइंड नहीं है। यहाँ मेंशन तो होता है लेकिन डिफाइंड नहीं है। इसके बारे में बात की गई मंडल कमीशन केस में। मंडल कमीशन केस में एक मीन्स टेस्ट की बात की गई जिस पर रिजर्वेशन दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा। उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा, जिसे इंदिरा साहनी केस भी कह देते हैं, कि the term weaker section is wider than the backward class of citizens, जो आर्टिकल 16 में दिया हुआ है। वीकर सेक्शंस, इसको ध्यान में रखते हुए उस समय जब कहा गया था 10% रिजर्वेशन दे देना चाहिए तो उस समय ये नहीं हो पाया। फाइनली आर्टिकल 46 का सहारा लेते हुए ईडब्ल्यूएस कैटेगरी क्रिएट की गई और संविधान में आर्टिकल 15 क्लॉज 6 एंड 16 क्लॉज 6 ऐड किया गया as a matter of fundamental right, जिसमें ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए, weaker section of the society के लिए ये बात अब कह दी गई है। तो वीकर सेक्शन अब डिफाइन हो जाता है कि इतने लाख रुपए सालाना हो या इतनी ज़मीन व्यक्ति के पास हो तो वीकर सेक्शन कहा जाएगा ईडब्ल्यूएस कैटेगरी कैटेगरी। तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी पर्टिकुलरली अगर हम उसे समझना चाहें तो आर्टिकल 46 के संबंध से निकलती है और किसी प्रकार का इनजस्टिस उनके साथ ना हो। यहाँ पर एजुकेशनल और इकोनॉमिक इंटरेस्ट पे बहुत बात की गई है, तो चाहे वो एजुकेशनल हो या उनके लिए रोज़गार हो या उनके लिए सस्ते लोन हो या what ever it is, उनको किसी तरीके से इनजस्टिस से बचाएँ और एक्सप्लॉयटेशन से बचाया जाए, ऐसी योजना बनाई जाए। Good number of schemes and laws are there which work towards this particular end. Article 47 फिर इंपॉर्टेंट हो जाता है। It is the duty of the state to raise the what level of nutrition, nutrition की बात हो रही है, and standard of living and to improve public health. Public health की पॉलिसी आर्टिकल 47 की बात होती है। State shall regard the raising of level of nutrition, standard of living of its people and to improvement of public health as a whole as its primary duty. ये सरकार की प्राइमरी ड्यूटी है कि लोगों की पोषण का ख्याल रखें, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग का ख्याल रखें, improvement of public health as a whole का ख्याल रखें। And state shall endeavour to bring about prohibition of consumption of liquor etcetera etcetera. जितनी भी इंटॉक्सिकेटिंग ड्रिंक्स हैं वो जो जो हेल्थ के लिए इंजूरियस हैं उनको प्रोहिबिट करने के लिए कोशिश की जाए वो छोड़ दिया जाए जो दवाओं वगैरह बनाने में इस्तेमाल होती हैं। इसलिए प्रोहिबिशन ऑफ लिकर के बहुत सारे लॉज वगैरह होते हैं, वो बनाए जाते हैं। बिहार में लिकर को प्रोहिबिट कर दिया गया, गुजरात में प्रोहिबिशन रहता ही रहता है। तो ये लिकर प्रोहिबिशन के बारे में भी संविधान में साफ-साफ लिखा हुआ है, आर्टिकल 47 में लिखा है। इन जनरल आर्टिकल 47 पब्लिक हेल्थ के बारे में बात करता है। नेशनल हेल्थ पॉलिसी है और बहुत सारी योजनाएं हैं, आयुष्मान भारत है, इंश्योरेंस की योजनाएं हैं, प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स खोले जाएं। ये सब क्या है? ये पब्लिक हेल्थ को इम्प्रूव करने की बात की जा रही है। और इंटॉक्सिकेटेड ड्रिंक्स वगैरह हैं, इन सबको, या ड्रग्स वगैरह हैं, दवाइयाँ वगैरह हैं जो गलत हो सकती हैं, उनको रोकने की कोशिश की जाए। But as a matter of fact current affairs के तौर पे आपको बताता हूँ, अभी एक रिपोर्ट ये आई है कि जब ये बिहार में प्रोहिबिशन लागू हुआ था तब तो ओबियसली इससे जो घरेलू महिलाएं थी उनको बड़ा फ़ायदा हुआ था, जो पैसा था वो शराब वगैरह में चला जाता था। लेकिन एक काउंटर प्रोडक्टिव, अ, इसका रिजल्ट भी देखा गया कि क्योंकि अब अवैध तरीके से शराब आती है जो ज़्यादा महंगी है और जिसको पीना है वो ख़रीदता है, तो जो पैसा बचने की उम्मीद थी अब वो और खर्च हो जाता है क्योंकि शराब ज़्यादा महंगी हो गई है। तो प्रोहिबिशन किया जाए तो प्रोहिबिशन का इम्प्लीमेंटेशन भी बहुत ज़रूरी है और उसका निगेटिव असर ना आने लगे। जब भी योजना बनाई जाए उसका जो फुटप्रिंट है, सोशल फुटप्रिंट है, उसका ध्यान भी रखना चाहिए। तो इस पर्टिकुलर प्रोहिबिशन से हमको एक बात देखने को मिलती है। तो this is article 47 of the constitution. So this is another three provisions of part fourth of the constitution called DPSP. Hope you are enjoying this videos. बहुत समराइज तरीके से मैं आपको बता देता हूँ, समझा देता हूँ, और कई बार सीधे-सीधे क्वेश्चंस आ जाते हैं, इनका इंटरप्रिटेशन भी आएगा एग्जाम में, तो आप आराम से कर पाएंगे। Thanks a lot for watching this video. Thank you.